बंगाल की जनता अब परिवर्तन चाहती है।
कि we need Namo again. Narendra Modi फिर से 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए का परचम फैलाएंगे।
नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। साल 2014 के आम चुनाव में सत्ता हासिल करने वाली Modi सरकार अपने काम के दम पर एक बार फिर चुनावी रण में उतरने जा रही है। एक बार फिर Modi सरकार के नारे के साथ BJP अध्यक्ष Amit Shah के साथ ही पूरी पार्टी मिशन पर लग गई है। तो वहीं PM Modi भी जनता तक अपनी सरकार का काम पहुंचाने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। शाह और Modi के धुआंधार प्रचार के साथ ही BJP की Social Media टीम भी पूरी मुस्तैदी के साथ पार्टी के प्रचार प्रसार में जुटी हुई है। BJP की युवा विंग भारतीय जनता युवा मोर्चा की टीम ने भी मोर्चा संभालते हुए प्रण लिया है, लक्ष्य हमारा Modi दोबारा। BJYM के Twitter हैंडल से 12 जनवरी को एक ट्वीट किया गया था कि नरेंद्र Modi जी को फिर से प्रचंड बहुमत के साथ प्रधानमंत्री बनाने के लिए BJYM ने #विजय लक्ष्य 2019 का प्रण लिया है। इस प्रण को पूर्ण करने के लिए आज BJYM की राष्ट्रीय अध्यक्ष Poonam Mahajan ने 17 कार्यक्रमों का उद्घोष किया और साथ में नारा दिया, लक्ष्य हमारा Modi दोबारा।
2 मार्च को ये 12 जनवरी से लेके 2 मार्च तक युवा मोर्चा के 14 कार्यक्रम हैं। उसमें अंत में हर बूथ से हम कमल संदेश मोटरसाइकिल महारैली कर रहे हैं। ये कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी का है, लेकिन हमें स्पेसिफिकली कहा गया है कि कार्यक्रम युवा मोर्चा का ही करेगा। गत 2 वर्ष से युवा मोर्चा हर बूथ में व्हाट्सएप की टोली बना रहा है, बाइकर्स की टोली की हमारे पास लिस्ट है, जिसके पास स्मार्टफोन्स है उसकी भी लिस्ट युवा मोर्चा की अलग बनी हुई है। आज वो सारी लिस्ट लेके 2 मार्च को एक ही दिन एक समय पे पूरे देश भर में युवा मोर्चा बाइक रैली निकालेगा और वो 4000 से ज़्यादा मंडलों तक ये बाइक रैली उसी समय पे निकलेगी। इससे माहौल ये तैयार होगा कि we need Namo again. Narendra Modi फिर से 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए का परचम फैलाएंगे और हम सरकार फिर से बनाएंगे जो युवाओं के विचारों की होगी, उनके एस्पिरेशन की होगी, उनके सपनों की होगी। वही सपनों की युवाओं की राजनीति आगे बढ़ाना चाहते हैं हम। और हम इसलिए सारा कार्यक्रम कर रहे हैं जिससे कार्यकर्ता से आगे जाके जो युवा हमसे जुड़ना चाहता है। I always believe in participative democracy. जब तक राजनेता, पॉलिटिकल पार्टी, जर्नलिस्ट, जुडिशरी अपना काम करते रहेंगे, लेकिन देश की जनता जो अपने एस्पिरेशन के साथ देश को देखना चाहती है, जब तक सहभागी नहीं होगी, पार्टिसिपेट नहीं करेगी, तो हम इस डेमोक्रेसी को वाइब्रेंट और पार्टिसिपेटिव नहीं कह पाएंगे।
Poonam Mahajan का दिया ये नारा आज यानी मंगलवार को Twitter पर Modi दोबारा के नाम से तेजी से ट्रेंड कर रहा है। Twitter पर #Modi दोबारा ट्रेंड करना जब शुरू हुआ तो सरकार की उपलब्धियों को लेकर धड़ाधड़ कई ट्वीट किए गए। हिमाचल प्रदेश के सीएम Jairam Thakur ने #Modi दोबारा के साथ लोकसभा की 4 सीटों का जिक्र कर ट्वीट किया। विकास की राह पर तेजी से आगे बढ़ रहा हिमाचल हमारा, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी का मिला सहारा। हिमाचल में सभी 4 सीट जीतना ये है लक्ष्य हमारा। #शिखर की ओर हिमाचल। हिमाचल प्रदेश के BJP अध्यक्ष Anurag Tahkur ने ट्वीट किया, साथ लेकर चल सबको, देश को सवारा, विश्वगुरु बने भारत, इसलिए Modi दोबारा। केंद्रीय मंत्री पश्चिम बंगाल से सांसद बाबुल सुप्रियो ने ट्वीट किया, सिंडिकेट टैक्स, बम विस्फोट और भय की राजनीति से आगे बढ़ेगा बंगाल। Amit Shah जी के साथ विकास और आर्थिक समावेशिता का नया चरण शुरू होगा। दिल्ली से BJP सांसद प्रवेश साहिब सिंह ने #Modi दोबारा के साथ ट्वीट किया, हमारी सेना ने ये स्पष्ट संदेश दिया है कि हम छेड़ते नहीं हैं, लेकिन किसी ने छेड़ा तो फिर छोड़ते भी नहीं हैं। बिहार BJP ने ट्वीट किया, देश में जॉब को बढ़ावा देने की दिशा में निरंतर बढ़ रही Modi सरकार। रेलवे में करीब 1.5 लाख नियुक्तियों की प्रक्रिया अंतिम चरण में है, जबकि 2.25 से 2.5 लाख नई भर्ती होने वाली है। इनमें सामान्य वर्ग के गरीब अभ्यर्थियों को 10% आरक्षण भी मिलेगा। पश्चिम बंगाल BJP Youth Wing के प्रभारी इंजीनियर एजाज हुसैन ने #Modi दोबारा के साथ ट्वीट किया है। स्कूल स्तर से नवाचार कौशल का निर्माण करने के लिए नरेंद्र Modi द्वारा स्कूलों में लगभग 5500 अटल टिंकरिंग लैब स्वीकृत किए गए हैं। Modi सरकार को दोबारा सत्ता में लाने के लिए BJP की Youth Wing जहां Social Media पर जबरदस्त कैंपेन चला रही है, तो वहीं Amit Shah भी सोमवार को जहां हिमाचल में गरजे, तो वहीं मंगलवार को ओडिशा में बीजेडी और कांग्रेस दोनों पर हमला बोला।
जेडी और कांग्रेस दोनों एक ही सिक्के के चट्टे बट्टे हैं, दोनों उड़ीसा का विकास नहीं कर सकते। एक जाएगा दूसरा आएगा, कोई फायदा नहीं होगा। उन्होंने भी शासन किया है, उड़ीसा गरीब का गरीब रहेगा। इन्होंने भी 19 साल शासन किया, उड़ीसा गरीब का गरीब रहेगा। एक मौका नरेंद्र Modi को दीजिए, एक मौका। 19 के चुनाव के अंदर देश भर के अंदर मैं देश के कोने कोने में जाता हूं, बंगाल जाता हूं, असम जाता हूं, उड़ीसा आता हूं, गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक जाता हूं। देश की जनता नरेंद्र Modi जी के लिए पलक पावड़े बिछाकर बैठी है। मित्रों, 19 का परिणाम स्पष्ट है, 19 का परिणाम स्पष्ट है। पूर्ण बहुमत से नरेंद्र Modi जी की सरकार बननी। परंतु मैं आपको अपील करने आया कि इस बार नरेंद्र Modi जी की सरकार बने उसमें महाप्रभु का आशीर्वाद सम्मिलित हो, उत्कल प्रदेश की जनता का आशीर्वाद सम्मिलित हो। मित्रों, मैं आपको कहना चाहता हूं, यहां के सारे आदिवासी भाइयों बहनों को उड़ीसा के कहना चाहता हूं, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो नरेंद्र Modi जी ने बनाया है, वो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आज तक उद्योगपतियों के खजाने में जाता था। जहां खदान है वहां मेरे आदिवासी भाई बहन रहते हैं। खदान की आवक का एक हिस्सा, इसकी इनकम का एक हिस्सा मेरे आदिवासी भाई के घर में पहुंचे, इसकी बच्ची की पढ़ाई में लगे। इसलिए डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड देश भर के आदिवासियों के लिए बनाया है। उड़ीसा में 4000 करोड़ से ज्यादा आदिवासी भाइयों के कल्याण के लिए पैसे हो। हर ब्लॉक के अंदर 10 करोड़ रुपए का खर्च करना, हर ट्राइबल जिले में एकलव्य रेसिडेंशियल स्कूल बनाना, बांस मिशन को आगे बढ़ाना, वन बंधु योजना के माध्यम से आदिवासियों के समग्र विकास की एक कल्पना Modi जी ने रखी है। मैं उड़ीसा के सभी आदिवासी भाइयों बहनों को अपील करने आया हूं कि 70 साल के बाद एक ऐसा प्रधानमंत्री आया है जो आदिवासी कल्याण के लिए अपनी सरकार के खजाने खोलकर गरीब की कुटिया में बिजली पहुंचाता है, शौचालय पहुंचाता है, गैस पहुंचाता है। आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए मेडिकल कॉलेज खुलता है, इंजीनियरिंग कॉलेज खुलता है।
ओडिशा में विरोधी पार्टियों पर हमला बोलने के बाद Amit Shah का हेलीकॉप्टर ममता बनर्जी के गढ़ बंगाल में गर्दा उड़ाते हुए उतरा। Amit Shah के बंगाल की धरती पर कदम रखते ही Modi Modi के नारे गूंजने लगे, जो पश्चिम बंगाल का मूड बता रहे थे।
बंगाल की जनता अब परिवर्तन चाहती है। भारतीय जनता पार्टी के 65 से ज्यादा कार्यकर्ता मार दिए गए। मैं पूछना चाहता हूं बंगाल की जनता को, पश्चिम बंगाल की जनता को, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की हत्या क्यों होती? क्या गुनाह है उनका? उनका गुनाह इतना ही है कि ममता जी की सिंडिकेट का हम विरोध करते हैं, उनके भ्रष्टाचार का हम विरोध करते हैं, उनके परिवारवाद का हम विरोध करते हैं, उनके लोगों के द्वारा किए गए बम धमाकों का हम विरोध करते हैं, इनके द्वारा फैलाई गई अराजकता का हम विरोध करते हैं, इसलिए हमारे कार्यकर्ताओं को मार दिया है। और कितने दिन करोगे? परमिशन नहीं देना, यात्रा ना निकलना, हेलीकॉप्टर उतरने नहीं देना, कार्यकर्ताओं की हत्या कर देना। ममता दी, मेरी बात ढंग से सुनकर रखना। मई के अंत में लोकसभा का काउंटिंग होगा, सुबह 9 बजे काउंटिंग शुरू होगा, 10 बजे तक पहला राउंड, 11 बजे तक तीसरा राउंड, 12 बजे तक पांचवा राउंड, 1 बजे काउंटिंग खलास, और ये 2 बजे ममता बनर्जी की सरकार समाप्त। ये बंगाल, ये पश्चिम बंगाल इस बार नरेंद्र Modi के साथ जाने का फैसला कर कर बैठा है। मैं जहां ही जाता हूं हजारों लाखों की भीड़ दिखाई।
शाह और Modi जहां सभाओं और रैलियों में विरोधी पार्टियों पर जोरदार वार पलटवार कर रहे हैं, तो वहीं BJP की युवा सेना भी मिशन Modi दोबारा के लिए जी जान से जुट गई है, जिससे Modi विरोधी पार्टियों के लिए राह आसान होती नहीं दिख रही है।